यहाँ पर दोस्तों oneplus Nord 4 के अंदर आप कॉल रिकॉर्डिंग किस तरह से कर पाओगे, यहाँ पर विदाउट किसी को पता चले एंड दोनों तरफ का जो साउंड है वो रिकॉर्ड होगा बिना किसी प्रॉब्लम के, आप दोनों तरफ की आवाज़ को रिकॉर्ड कर पाओगे। एंड वीडियो को एंड तक देखोगे तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए without any time waste video को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा प्ले स्टोर के अंदर, क्योंकि अगर आप यहाँ से कॉल रिकॉर्ड करते हो गूगल डायलर से तो सामने वाले को अनाउंसमेंट चला जाता है। अगर उसको पता ही चल गया तो फिर कॉल रिकॉर्डिंग किस बात का है ना। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जाना है प्ले स्टोर के अंदर और यहाँ पर आपको ओ डायलर सर्च करना है। देन ये आपको मिल जाएगा, इसको आपने इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है, ठीक है। जैसे आप इसे ओपन कर लेते हो, ओपन करने के बाद आपको ओ डायलर पर क्लिक करना है एंड फैट एफ डिफ़ॉल्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर देते हो उसके बाद आपको ये वाला इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो पहले तो आपको ये जो ऊपर थ्री डॉट मिलते हैं यहाँ पर क्लिक करना है, उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो पहले ये बंद रहेगा, सिंपली से आपने इसको कर देना है ऑन, ठीक है, रिकॉर्ड ऑल कॉल्स पर। तो सभी जितने भी कॉल होंगे वो रिकॉर्ड होते रहेंगे, ठीक है। तो जितने भी होंगे इनकमिंग आउटगोइंग सभी रिकॉर्ड होंगे। और मान के चलिए अभी मैं आपको एक कॉल रिकॉर्ड करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं करता हूँ यहाँ पर 198 पर कॉल करता हूँ, ठीक है। 198 पर कॉल करने के बाद ये देखिए यहाँ से कॉल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होने लग गया, ठीक है। इसको मैं कट कर देता हूँ और अभी जो रिकॉर्डिंग है आपको कहाँ पर मिलेंगी वो मैं आपको बता देता हूँ। तो कॉल रिकॉर्डिंग देखने के लिए सिंपली से आपको ये जो है ना इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जितनी भी कॉल रिकॉर्डिंग आपने कर रखी होंगी उसकी यहाँ पर हिस्ट्री आपको मिल जाएगी, ठीक है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको दोस्तों अच्छा लगा होगा।